हेलो प्यारे बच्चों, Dear Parents, आप लोग प्लीज़ स्क्रीन को टर्न कर दीजिए क्योंकि ये बच्चों का स्ट्रिक्टली नो screen time है। बच्चे सिर्फ story को सुनेंगे और एंजॉय करेंगे। तो बच्चों, आज की story बहुत इंटरेस्टिंग है। आज की story का नाम है The Frog and The Mouse. Frog की story तो हम पहली बार सुन रहे हैं चैनल पे। देखते हैं Frog और माउस ने क्या किया। A long time ago there lived a frog in a marsh. एक बहुत टाइम पहले की बात है, वहाँ पर एक Frog रहता था। मार्श आप लोग समझते हो क्या होता है? मार्श होता है दलदल। दलदल यानी कि ऐसी सॉफ्ट और गीली ज़मीन जहाँ पर आप जितना पैर रखोगे या आप जितना वहाँ पर मूव करोगे, आप अंदर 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 जाते जाओगे। तो इजी लैंग्वेज में marsh is a soft and wet land. Okay, वहाँ पर हमें नहीं जाना चाहिए। तो वहाँ पर एक Frog रहता था। Frog कैसी आवाज़ निकालता है बताओ बताओ? रिबिट रिबिट। <laughs> बिल्कुल सही। So nearby in the same marsh lived a mouse in a hole. वहीं पास में एक बिल था जिसके अंदर एक चूहा रहता था। Both were very good friends. Okay, but one day they got in a dispute. दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे, लेकिन एक दिन उन दोनों की लड़ाई हो गई। It was it was over the ownership of the marsh. अब क्यों लड़ रहे थे? कहते थे कि ये मेरा मार्श है, यानी कि ये मेरी जगह है। और जो चूहा कहता था ये मेरी जगह है, Frog कहता था ये मेरी जगह है। तो इस बात पर उन दोनों की लड़ाई चल रही थी। The frog said, ribbit ribbit, I am the owner of this marsh. I have been living here for a long time. Ribbit ribbit. Frog ने क्या बोला? मैं हूँ यहाँ का ओनर, मैं यहाँ पर बहुत टाइम से रहता हूँ। रिबिट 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 रिबिट। तो माउस ने भी आगे से बोल दिया, No, I am its owner. Squeak squeak. चूहे ने बोला कि नहीं, मैं यहाँ का ओनर हूँ। <laughs> They decided to solve the matter by fighting it out. अब उन दोनों ने बात करने की बजाय लड़ाई करने का सोच लिया था, क्योंकि दोनों आर्ग्यू कर रहे थे। एक कहता था मेरी ज़मीन है, दूसरा कहता था मेरी ज़मीन है। The winner would be the owner. अब उन दोनों ने क्या करा, सोचा कि अब लड़ते रहेंगे और जो विनर होगा ज़मीन उसी की हो जाएगी। Both armed themselves with sticks and started fighting. अब उन दोनों ने लकड़ी लेकर लड़ना शुरू कर दिया। लड़ाई करते करते दोनों ने ये सोचा कि अब जो जीत जाएगा बस वो ही ओनर होगा।
Both were sure of their victory. दोनों को लगता था कि बस मैं ही जीतने वाला हूँ। Soon they were fighting away without care in the world. अब वो दोनों जहाँ पर लड़ना शुरू किया था उन्होंने लड़ते लड़ते कहीं और पहुँच गए। मैंने आपको पहले भी कहा था ना कि किसी भी काम में इतने नहीं खो जाना कि अपने आसपास जो हो रहा है आप उसे ही भूल जाओ या आप उसे ही ना देख पाओ। तो उन लोगों ने यही किया, केयरलेस हो गए, कहाँ से लड़ना शुरू किया था कहाँ पहुँच गए। Suddenly a hawk came there. वहाँ पर सडनली एक hawk I. Hovering in the sky she saw the animals fighting. ऊपर आसमान में उड़ते उड़ते उसने देख लिया कि ये दोनों तो बहुत बुरी तरह झगड़ा कर रहे हैं। As she was hungry, she swooped down, caught both of them in her claws and carried them away to her nest. ऐसा देखकर मौका पाते ही वो थोड़ा सा नीचे आई, उसने उन दोनों को अपने अपने क्लॉज में पकड़ा और अपने नेस्ट में ले जाकर खा लिया। तो इस story से हमें क्या सीखने को मिला? That disunity invites trouble. एक बार पहले भी मैंने आपको story में बताया था ना कि हमें यूनाइटेड रहना है, एक साथ रहना है। अगर हम लड़ाई करते रहेंगे तो बस ऐसे ही होगा कि कोई ना कोई हमारा फ़ायदा उठा लेगा। आप खेलने जाते हो, आपके घर पर कोई आता है, या फिर आप किसी के साथ घूम रहे हो, कहीं पर भी अगर किसी भी बात पर आपकी लड़ाई हो जाती है तो आपका नुकसान ही होगा। इसीलिए लड़ना नहीं, ओके, सॉर्ट कर लो, बात कर लो उस बारे में, कुछ भी डिसाइड कर लो, लेकिन ऐसे केयरलेस होकर आपको फ़ाइट कभी भी नहीं करनी है। मुझे बताना ज़रूर कि आप लोग फ़ाइट करते हो क्या अपने दोस्तों से या अपने कज़न से? कोई बात नहीं, थोड़ी बहुत तो चलती है, लेकिन ऐसे नहीं कि आप किसी को मार दो या आप हाथ उठा दो, ये तो बिल्कुल भी नहीं करना, ओके, वेरी बैड। कोई अगर आपसे लड़ रहा है तो उसे समझा दो कि भाई लड़ो मत, आराम से खेलते हैं, हम लोग मिलजुल कर खेलते हैं। जो टॉयज़ तुम्हारे पास है वो तुम ले आओ, जो टॉयज़ मेरे पास है वो मैं ले आता हूँ, दोनों मिलकर खेल लेते हैं, मज़ा आता है ना ऐसे। लड़ाई में क्या मज़ा है, लड़ाई करने में तो बस टाइम वेस्ट हो जाता है। इसलिए चलो आप लोग अब अपना ध्यान रखना और मॉम डैड से बोलो कि आप Instagram पर मुझे फॉलो करें और मुझे वहाँ पर बताएं कि आप लड़ते हो या नहीं लड़ते हो। Okay, I want to know that मेरे सुपर हीरोज़ करते क्या हैं। stories तो सुन लेते हैं लेकिन क्या करते हैं उसके पीछे बात मानते हैं कि नहीं मानते हैं। सो I want parents, आप लोग प्लीज़ इंटरेक्ट करिए। Instagram का लिंक आप लोग के लिए है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ आइए and let's have some chat about the kids and the stories. तो चलो बच्चों, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आपको अपना screen time बिल्कुल लिमिटेड रखना है। Okay, bye.